जिनकी थड़कने बढ़ रही थी जब 12 पर 31 चाहिए थे तब विराट ने क्या सोचा कैसे टी मिडिया को जीत दिला दी एक एक गेंद का रोमांच आपके सामने रखेंगे अगर इस मैच को किसी ने आखरी के दो वर नहीं देखा तो शायद वो आज बहुत कुछ चूग गया उसे समझ में ही आएगा कि आखिर काल आखिर में क्या चमतकार हुआ 12 गेंदो पर चाहिए थे 31 रन शायद पाकिस्तान भी ये सोच चुका था कि वो जीत गया मैदान से पाकिस्तान इस समर तक पाकिस्तान की ओसला अवसाई कर रहे थी लेकिन जीत की स्क्रिप्ट तो अभी लिखी जानी थी विराट सोच कर आय थी कि आज जीत की स्क्रिप्ट लिएक उस पर साइंग करेंगे उन्होंने तै कर लिया था कि वो छोड कर नहीं जाएंगे वैसे भी उनका तो रिकॉर्ड है कि जिस मैच में वो नाबाद रह गए मानो वो मैच टी मिडिया जीत करी वापस लोटेंगी और आज भी वही हुआ तो अवर में चाहिए थे 31 रन विराट कोली और हारदिक पांडय क्रिस पर थी रौफ उन्नीस वावर करने आये थी जिस वक्त एक 30 रनों की दरकार थी उन्होंने शानदार गेन डाली हारदिक पांडय लंबा शोट खेलना चाहते थे लेकिन एक ही रन ले पाए उन्नीस वावर की दूसरी गेन विराट कोली चाहते थे कि एक स्लैप्ट लगाए लेकिन यहां भी सिर्फ एक ही रन मिला यानि अब टेंशन बढ़ चुकी थी दो गेंदों पर सिर्फ दो रन आये अगली गेंद हारदिक ने खाली निकाल दी कोई रन नहीं उसके बाद चौती गेंद पर हारदिक ने एक रन लिया यानि चार गेंदों पर तीन रन और चाहिए थे 31 रन अब भला कैसे होगा लेकिन आखिर में दो छक्के जो ये बता रही है कि पांचवी और छटी गेंद पर राउफ की दो छक्के जड़ विराट कोली ने बता दिया कि मैंच अभी गया नहीं वो हमारे हाथ में है विराट कोली ने राउफ की गेंद पर ऐसा छक्का लगाया कि हार कोई देखता रह गया किसी को विश्वास नहीं हुआ कि ये क्या था उसके बाद आखरी गें थी और उन्होंने रिस्ट की ताकत दिखाई अपनी कनाईयों की ताकत से लेट ओफ फाइन लेट पर ऐसा चक्का जड़ा कि देखने वाले बस देखते रह गए और यहाँ पर उन्होंने फुल स्टॉप लगा दिया कि अब तो जीत होकर रहीगी उसके बाद था आखरी ओवर जिसमें जीतने के लिए चाहिए थे सोला रन और सामने थे नवाज स्पिनर पाकिस्तान के पास एक ओवर स्पिनर के रूप में बचा हुआ था जो सिर्फ नवाज को जिम्मदारी दी गई बाबाराजम शायद सोच रही थी कि आसानी से जीत लेंगे सोला रन बहुत बड़े हैं लेकिन विराट के सामने तो बड़ी बड़ी चटाने धेर हो जाती है और कोली ने आज अपना विराट रूप दिखा दिया भारी भरकम तरीके से इस मैच को कैसे मुठी में कर लिया ये किसी ने सोचा नहीं था लेकिन जटका तो उस वक्त लगा टीम इडिया को जब हार्दिक पांडिया पहली गेन पर नवास की एक बड़ा शौट खेलना चाते थे लेकिन सीधा गेन बाबाराजम के हातों में चली गई यहाँ पर विराट को भी जटका लगा लेकिन वो ठिटके नहीं हटे नहीं उन्होंने अपना रिदम खोया नहीं आगली गेन पर कार्तिक आये कार्तिक ने एक रन ले लिया और सीधा स्ट्वाइक कोली को दे दी उसके बाद विराट कोली थे और पूरी पाकिस्तानी टीप वैसे भी आज विराट के सामने कोई गेन बास कोई पाकिस्तान का खिलाडी टिक नहीं पा रहा था तीसरी गेन पर विराट कोली ने एक स्ट्वेड राइट खेलते वे दो नल लिये लेकिन चोके चको की दरकार थी क्योंकि जीतने के लिए 16 रन चाहिए थी उसके बाद चोथी गेन जिसने सब कुछ बदल कर रख दिया ये गेन विराट कोली ने 6 रनों पर पहुँचा दी लेकिन गेन उनकी कमर से उपर थी लियाजा यहां पर अमपार ने सीधा उसे नौबॉल दे दिया जिसको देखर पाकिस्तान भी हैरान रह गया वो मैदान पर भी उतर गए चीटिंग भी करने लगे बात भी करते दिखाई दिये लेकिन यहां पर उनकी एक न चली और गेन सीधा सातरन बटोर गई उसके बाद दबाओ अब नवास पर पूरी तरह से आ चुका था वो समझ चुके थे कि विरात कोली अब छोड़ेंगे नहीं अब वो मैच कर जीत कर ही जाएंगे ऐसे मैं नवास करें भी तो क्या